नमस्कार मैं पुष्पेन सौनी और आप देख रहे हैं अब तक MP बात इस बक्त की बड़ी ख़बर की तो आजा जाए कि सुची में 30 लाख गड़ियों को मकान देने का प्राधान था आज मैं गर्व के साथ कहता हूँ 30 लाख मकान बना के हमने कम्प्लीट कर दिये हैं तेजी साथ मकान कम्प्लीट और बाकी जिन पर तेजी से काम होगा है इस साल के अन्त तक 30 लाख मकान बना के कम्प्लीट कर दिये जाएंगे और मेरे विजायत में तुज़ा तारिक नोट कर ले 28 तारिक को दिन के बारा बजे हम 521,000 मकानों में ग्रह प्रिवेश का काईरिकम पूरे मद्वेश में रखेंगे आप भी आमंत्रित हैं हमारे प्रधान मंत्रि स्रीमा नरेंद्र मोधी जी बर्जवरी हमसे जुड़के अपनी बात कहेंगे कि बिजली के बिल के कारण कोविड कारण के दिक्का थो रही है और इसलिए चूँकि आपने माहला उठाया और जो सही बात होती है उस बात तुश्विकार करके जल्दा को राह देना ये मेरा करतब है और से माली अद्रेश पहुत है 88 लाख घरे रूप उटाओं का लगवट 6,400 करोर रुपया माफ कर दिया जाएगा ये जी बिलिए जिमिनों की उन्से आप बजुनी देश होती है 28 लाख उपवोगदाओं ने समाधान योटा के अंदर गड़ एक सो नवासी करोर रुपया जमा किया था अब वो ये महसुस ना करें कि हम तो ठकेंगा है हमने जमा कर दिया वहमारा क्या होड़ा मैं आज ये फैसला भी कर दा हूँ कि उनके जितने पैसे उने जमा किये वो आगर विजली के बिलों में समाय उजित कर दिये जाएंगे मानी अदर्श बहुत है कई किसानों ने दो लाख रुपया के माफिं के चक्कर में पईसानी बहरा डिफाल्टर हो गए और डिफाल्टर हो गए तो ब्याज का चकर चानू हो गया और वो ब्याज की चक्री यह सी चली कि कई जब बुरी तरह से परेसान है और इसलिए आज इस पवित्र सतन में ये फैसला कर रहा हूँ आपके सामने कि जो डिफाल्टर हो गए चकर कर रहे है कि हमारा कर्दा माफोजा का उनके उपर कर्द के ब्याज का जो गोज है वो भारती जन्दापाइट की सरकार उतारने का काम करेगी बाएट